कब मौसम बदले किसको है ये पता हो जा ऐसे जाने ना जाने ना जाने तेरा।
ऑल राइट गाइस, तो अभी आप लोग जिस वाली वीडियो को प्रीव्यू पे देख रहे हो गाइस, अगर आप भी कुछ इस तरीके से हिंदी लिरिक्स वाली वीडियो को एडिट करना सीखना चाहते हो तो इस वाली वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर पूरा लास्ट तक देखना। इस वीडियो के अंदर गाइस मैं आपको बताऊंगा कि आखिर कैसे आप लोग कुछ इस टाइप की एस्थेटिक हिंदी लिरिक्स वीडियो को कैसे एडिट कर सकते हो, वो भी काफी कम टाइम में। तो वीडियो में आपका ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, डायरेक्ट चलते हैं हम अपने फोन की स्क्रीन पर और वहां पर चल के हम अपनी वीडियो एडिटिंग को सीखते हैं। ऑल राइट गाइस, तो इस वाली हिंदी लिरिक वीडियो को एडिट करने के लिए सबसे पहले गाइस यहाँ पर आप लोगों को अपने अलाइट मोशन एप्लीकेशन को ओपन कर लेना होगा। अगर आपके पास अलाइट मोशन एप्लीकेशन नहीं है तो आप लोगों को मेरे टेलीग्राम पर मिल जाएगा, वहां पर मैंने आप लोगों को दे रखा है, तो जाके आप लोग इजीली से डाउनलोड कर सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पर हम आ चुके हैं अपने अलाइट मोशन के अंदर। अभी सबसे पहले हम प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके नाइन इस टू सिक्सटीन रेशियो पर सिलेक्ट करेंगे और अभी सिंपल से यहाँ पर हम क्रिएट प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देंगे। अभी आपके सामने ना कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अभी सबसे पहले आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आ जाना है ऑडियो पर। अब यहाँ से आपको अपने फाइल के अंदर से उस ऑडियो को सेलेक्ट कर लेना है जिस ऑडियो पर आप अपनी वीडियो को एडिट करना चाहते हो। लेकिन अगर आप किसी वीडियो से ऑडियो लेना चाहते हो तो इसके लिए आपको मीडिया पर आना होगा और जहाँ पर भी आपकी वीडियो है, ठीक है, जिसका सॉन्ग आप लेना चाहते हो उस वीडियो को यहाँ पर सेलेक्ट करके लेकर आ जाना। जैसे कि ये वाली वीडियो को देख सकते हो, आप लोगों ने प्रीव्यू पे इस वीडियो को देखा होगा तो इसका सॉन्ग भी सुना होगा, तो इसी सॉन्ग पर मैं यहाँ पर वीडियो को एडिट करने वाला हूँ। तो अभी तो यहाँ पर हमारा फिलहाल वीडियो है, तो अभी हमको इसका क्या करना है, सॉन्ग निकालना है। तो सॉन्ग निकालने के लिए वीडियो पे क्लिक करेंगे, सबसे ऊपर देखो थ्री डॉट मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। सॉरी, ये बैक गलती से डिलीट पे क्लिक हो गया था। हाँ, तो सिंपल से वीडियो पे क्लिक करना, सबसे ऊपर थ्री डॉट पे क्लिक करना और यहाँ पर मिलेगा आपको एक्सट्रैक्ट ऑडियो का ऑप्शन। इस पर जैसे ही क्लिक करोगे आपका वीडियो और ऑडियो अलग हो जाएगा। अब हमको सिर्फ ऑडियो का काम है, वीडियो का काम नहीं है, तो वीडियो पे क्लिक करके हम वीडियो को डिलीट कर देंगे। सो इतना जैसे ही हो जाता है गाइज। अब देखो यहाँ पर हमारा जो सॉन्ग है वो यहाँ पर आ चुका है। सो जस जब भी गाइज आप लोग अगर किसी भी अदर सॉन्ग पर वीडियो बना रहे हो ना, तो जब भी आप अपना सॉन्ग इंपोर्ट करते हो तो सबसे पहला आपका काम क्या रहेगा, आप लोगों को अपनी वीडियो को ऐसे प्ले करना है और सुनना है कि आप लोगों का जो लिरिक्स है वो कहाँ कहाँ पे बोल रहा है। तो मान लो एग्जांपल के लिए जो मेरा पहला लिरिक्स बोल रहा है वो यहाँ से बोल रहा है राइट चार सेकंड तक, ठीक है, स्टार्टिंग से बोल रहा है राइट चार सेकंड तक। अब जो दूसरा लिरिक्स बोल रहा है वो मेरा बोल रहा है राइट छः पंद्रह तक, ठीक है। आप अपने म्यूजिक को सुन सुन के बीट लगाना है, ठीक है। अब अगला जो लिरिक्स बोल रहा है वो मेरा बोल रहा है राइट दस सेकंड तक, कुछ इस तरीके से दस सेकंड में एक बीट लगा लूँगा। और अगला जो लिरिक्स बोल रहा है वो बोल रहा है राइट मेरा तेरह सेकंड तक, तो मैं एक बीट लगा लूँगा ऐसे तेरह सेकंड में। और जो लास्ट वाला बीट बोल रहा है वो मेरा बोल रहा है राइट चौदह चौदह पंद्रह पे, ठीक है। कुछ इस तरीके से एक बीट हम यहाँ पर लगा लेंगे, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपको भी बीट्स लगा लेना होगा। किसी भी सॉन्ग पर वीडियो बना रहे हो आप, अपने यहाँ पे ऑडियो को प्ले करके सुन सुन के आप अपने लिरिक्स के अकॉर्डिंग या फिर म्यूज़िक के अकॉर्डिंग आप अपने लिरिक्स के लिए बीट्स सबसे पहले यहाँ पर लगा लेना।
अब जैसे गाइज आप लोग इतना कर लेते हो, अब आप लोगों को यहाँ पर फोटोज़ ऐड करना होगा। अब बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन एक ही रहता है कि यार हम इस तरीके से जैसा आप कपल्स फोटोज़ को यूज़ करते हो, हम उस तरीके की फ़ोटोज़ कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलो मैं आपको बताता हूँ, बस वीडियो पे ध्यान से बने रहना। तो सबसे पहले तो यहाँ पर प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, मीडिया पर जाना और जो भी आपकी जितने भी यहाँ पर फोटोज़ डाउनलोड होंगी उन फोटोज़ को एक एक करके राइट पाँच पाँच सेकंड तक यहाँ पर कट लगाते जाना, ऐड करना, पाँच सेकंड पे कट लगाना। जैसे कि मैंने पाँच सेकंड यहाँ पर दिया और कट लगाया। फिर से यहाँ पर प्लस वाले आइकन पे क्लिक करूँगा और फिर से मैं एक फ़ोटो यहाँ पर ऐड करूँगा और इसको भी मैं पाँच सेकंड तक जाऊँगा कुछ इस तरीके से और फिर से यहाँ पर एक कट लगा लूँगा। फिर बैक करूँगा, फिर से प्लस वाले पे जाऊँगा और फिर से यहाँ पर दूसरा फोटो ऐड करूँगा एंड फिर से आगे जाके फिर से यहाँ पर पाँच सेकंड पे फिर से एक कट लगा लूँगा, ठीक है। इसी तरीके से आप लोगों को सारे फोटोज़ को कर करके बीट्स के पास अपने पहुँचना है, ठीक है। हाँ, तो मेरा ये कहना था कि इस टाइप की जो फ़ोटोज़ है वो आप लोग पिंटरेस्ट एप्लीकेशन के अंदर डाउनलोड कर सकते हो। अब पिंटरेस्ट एप्लीकेशन कहाँ पर मिलेगा? वो मिलेगा गाइज आप लोगों को ना प्ले स्टोर पर, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट एप्लीकेशन है। जाओ उसको डाउनलोड करो और वहाँ पर जब सर्च, उसको डाउनलोड करके ओपन करोगे ना तो ईमेल वगैरह डाल के ओपन करना और वहाँ पे सर्च पे जाना और वहाँ पर सर्च करना कपल्स फोटोज़ डाउनलोड, ठीक है। तो इस तरीके की फ़ोटोज़ आपको बहुत सारी मिल जाएंगी जिनको गाइज आप लोग एक क्लिक में डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक और फोटो ऐड कर दे रहा हूँ बिल्कुल बीट्स में, ठीक है। तो देखो फर्स्ट बीट तक मैंने कुछ इस तरीके से मल्टीपल्स फोटोज़ ऐड कर लिया है। सो अभी अगर मैं प्ले करके दिखाऊं तो देखो कुछ इस तरीके से आप लोगों का जो टाइमलाइन है वो देखने को मिलेगा, ठीक है। सो इतना जैसे हो जाता है। अब आप लोगों को इसको बिल्कुल फ्रेम में सेट करना है क्योंकि देखो कोई फोटो छोटा है कोई फोटो बड़ा है, ठीक है। तो अभी हमको एक फ्रेम में इसको सेट करने के लिए प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पर एक शेप सेलेक्ट कर लेना है, ये वाला, ठीक है। शेप सेलेक्ट करने के बाद मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाना, जूम वाले ऑप्शन पर जाके जितना बड़ा भी आपको फ्रेम चाहिए उतना इसको जूम कर लेना। तो मेरे को कुछ इतना ही बड़ा फ्रेम चाहिए तो इतना मैं जूम करके सबसे यहाँ पर बीट्स में जाऊँगा, ठीक है। और बीट्स में जाने के बाद अभी मैं क्या करूँगा, सबसे नीचे से आना या फिर ऊपर से आना, अपने म्यूज़िक को छोड़ के जितने भी आपके सारे फोटोज़ बच जाते हैं इन सारे फोटोज़ को सेलेक्ट करना और आपने जो अभी शेप लिया है इसको भी सेलेक्ट करके यहाँ पर बीच में मिलेगा ग्रुप एज मास्क का एक ऑप्शन, सिंपल से आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो देखो यहाँ पर हमारा बिल्कुल एक फ्रेम में हमारा सारा फोटो यहाँ पर सेट हो चुका है, यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर देख लो, ठीक है। थोड़ा सा मेरे को गड़बड़ लग रहा है तो इसको मैं फिर से बैक करूंगा और एक बार ना गाइज मैं इसको ऊपर से लेके आता हूँ, ठीक है। कुछ इस तरीके से ऐसे ऊपर से आप लोग सेलेक्ट करना, नीचे से मत करना, ठीक है। ऊपर से लेकर आना और इसको जैसे यहाँ भी बीच में किए थे ग्रुप एज मास्क का ऑप्शन पे, इस पर क्लिक कर देना। अब हमारा एक फ्रेम में बिल्कुल सेट हो चुका है, यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आपको अपने सारे फोटोज़ को एक फ्रेम में बिल्कुल ऐसे सेट कर देना है। फ्रेम में सेट करने के बाद अब आप लोगों को यहाँ पर क्या करना है कि सिंपली से ना सबसे पहले आपको यहाँ पर अब अपना लिरिक्स लिखना है। तो लिरिक्स लिखने के लिए प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, टेक्स्ट पर जाना है। टेक्स्ट पर जाने के बाद अब यहाँ पर आपको लिरिक्स लिखने के लिए सबसे पहले अपने हिंदी, अ, जो भी आपका जो टाइपिंग पैड है उसको आप हिंदी में कन्वर्ट कर लेना, ठीक है। तो मैं इसको हिंदी में कन्वर्ट कर दिया हूँ, ठीक है, आप भी कर लेना। अब यहाँ पर जो भी आपका लिरिक्स है वो लिखना, जैसे कि मेरा जो लिरिक्स है वो बोल रहा है कब मौसम बदलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ ऐसे एंड इसको सेंटर में करूँगा और यहाँ पर जो मैं फॉन्ट यूज़ करूँगा रोबोटो रेगुलर पे जाऊँगा। ये फॉन्ट आप लोगों को व्यू ऑल फॉन्ट्स पर जाओगे तो अलाइट मोशन के अंदर ही मिल जाएगा। इसका नाम है बो सॉरी रोबोटो बोल्ड इटैलिक करके, ठीक है। तो इसको ऐड करना। ऐड करने के बाद यहाँ पर कलर पे जाना और यहाँ पर जो भी आप अपने लिरिक्स का कलर रखना चाहते हो वो कलर रख सकते हो। जैसे कि यहाँ पर मैं अपने लिरिक्स का कलर येलो रखूँगा। अभी मैं इसको ओके करूँगा। मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाके इसकी साइज़ इतना छोटा कर दूंगा थोड़ा सा, ठीक है। छोटा लिरिक्स देखो छोटा रहेगा तभी हम हमारा थोड़ा एस्थेटिक लगेगा वीडियो। तो लिरिक्स को मैं थोड़ा सा छोटा कर दूंगा, इसकी साइज़, इसकी लेंथ जो है अपने बीट तक मैं ऐसे बढ़ा दूंगा, ठीक है। सो इतना हो चुका। अब इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले कुछ इफेक्ट्स ऐड करेंगे, जैसे कि हम बॉर्डर एंड शैडो पर जाके शैडो पर आएंगे और शैडो को इनेबल कर देंगे, नीचे जाएंगे, पोजीशन को जीरो करेंगे और वाई का भी जो पोजीशन है इसको भी जीरो करेंगे एंड then size जो है इसका ऐसे करके इंक्रीज कर देंगे, ठीक है। बैक करेंगे, बैक करने के बाद स्टार्टिंग में आएंगे और इस पर क्लिक करेंगे, इफेक्ट पर जाएंगे एंड then add effect पर जाएंगे, टेक्स्ट पर जाएंगे एंड टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करके स्टैंडर्ड सेटिंग पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर रेंज पर क्लिक करना, स्टार्टिंग में एक की लगा देना और सबसे लास्ट के थोड़ा सा पहले रहना और यहाँ पर एक की लगा के इसका जो स्टार्ट का पॉइंट है ना पूरा आप इसको हंड्रेड परसेंट कर देना, ठीक है। अब थोड़ा नीचे आना, ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करना और लेटर पे क्लिक करके इसको वर्ड कर देना, कंपोनेंट पे जाना, कंपोनेंट पे जाने के बाद थोड़ा नीचे आओगे, यहाँ पर मिलेगा अल्फा का ऑप्शन, अल्फा को माइनस वन कर देना। तो अभी आपका जो लिरिक्स है ना उसमें कुछ इस तरीके से आपका एनिमेशन लग जाएगा, यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, कुछ इस तरीके से। सो इतना जैसे ही हो जाता है, अब आपको स्टार्टिंग में फिर से आ जाना होगा। अब यहाँ पर आप लोगों को एक दो चीज़ें और ऐड करनी है। सबसे पहले प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना, मीडिया पर जाना और जो भी गाइज आप लोग जो भी सॉन्ग पर आप अपनी वीडियो को एडिट कर रहे हो, ठीक है, उसका सॉन्ग जाकर गूगल पर लिखना और आगे लिखना पोस्टर डाउनलोड, ठीक है। तो जैसे कि ये जो गाना अभी आप लोगों ने प्रीव्यू पे सुना ना, वो इस मूवी का गाना है, गाना है कि एल्बम है मुझे नहीं पता, बट पोस्टर यही है। तो इसका पोस्टर यहाँ पर मैं लूँगा और इसको छोटा करूँगा, ठीक है। और जितने भी मटेरियल्स का मैं यूज़ कर रहा हूँ सारा का सारा मटेरियल आपको मेरे टेलीग्राम पर मिल जाएगा, ईजिली से जाके आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है, और यूज़ भी कर सकते हो। अभी मैं मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आऊँगा और इसको कुछ इस तरीके से ऐसे करके यहाँ साइड में ऐसे रख दूंगा, ठीक है, कुछ इस तरीके से। ओके करूँगा, सबसे लास्ट यहाँ पर जाऊँगा, मतलब जहाँ तक हमारा बीट है वहाँ तक जाऊँगा। और गाइज अगर आप यहाँ तक पूरा अपनी वीडियो को एडिट कर रहे हो ना तो सब कुछ आपको यहीं तक रखना होगा। सिर्फ मैं यहाँ पर बताने के लिए इतने इतने फ्रेम में मैं रख रहा हूँ, ठीक है, इतना छोटा मैं वीडियो को एडिट कर रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आपका और भी आगे रहेगा तो पूरा, क्योंकि ये, ये जो एल्बम है वो आपका पूरी वीडियो में रहेगा, तो पूरा लास्ट तक इसकी लेंथ रखना, ठीक है। हाँ, तो अब फिर से प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, मीडिया पर जाना और यहाँ पर एक कैसेट वाला भी पीएनजी दे दूंगा मैं आपको, इसको ऐड करना।
ऐड करने के बाद छोटा करना, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आके इसको ऐसे करके इसके यहाँ पे रखना, ठीक है। थोड़ा सा और छोटा कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। अभी इसकी जो लेंथ है आपको रखना है यहाँ तक, ठीक है, जहाँ तक आपका बीट है, ठीक है। इसको पकड़ के करना है आपको नीचे। नीचे करने के बाद इसमें आपको एनिमेशन देना है, क्योंकि हमारा जो कैसेट है वो घूमना भी तो चाहिए हमारे म्यूजिक के अकॉर्डिंग। तो इसके लिए हमको क्या करना है, इस इसी पे क्लिक करना है, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आके इसमें रोटेशन पे क्लिक करके एक की स्टार्टिंग में लगा देना है और सबसे लास्ट में जाना और एक की यहाँ पर लगा के इसको पूरा आप एक बार ऐसे घुमा के माइनस वन मतलब ज़ीरो ज़ीरो पे ले आना, ठीक है, एक बार घुमा के। सो अब अगर मैं दिखाऊं तो देखो आपका जो कैसेट है वो कुछ इस तरीके से घूमेगा, यहाँ पर देख सकते हो, बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पर घूम रहा है, देख सकते हो, ठीक है। सो इतना हो चुका है गाइज। अब आपको फिर से स्टार्टिंग में आना है, प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, मीडिया पर जाना है। अब यहाँ पर आपको एक यहाँ पर डस्ट इफेक्ट ऐड कर देना होगा, ठीक है। इसकी भी लेंथ मैं यहीं इस कट कर दूंगा और म्यूजिक को भी कट कर देता हूँ, क्योंकि मैं यहीं तक आपको वीडियो को एडिट करके दिखाऊंगा। बाकी आप लोग समझ गए होंगे कि आगे किस तरीके से करना है। अब जब इसको ऐड करोगे ना तो अभी आपको इस पर क्लिक करना है और ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी पे जाना है और यहाँ पर लाइटन पे जाके इसको स्क्रीन कर देना है, ठीक है। और बस जैसा आप लोगों ने प्रीव्यू पे देखा था ना, वैसा यहाँ पर जो आपका वीडियो है वो एडिट होकर रेडी हो चुका है, यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। कुछ इस तरीके से आपको भी इस टाइप की वीडियो को एडिट करना है। अब सेम तरीके से बस इन सारी चीज़ों को कॉपी करना है और आगे जाके बीट में अपने पेस्ट करना है, लिरिक्स चेंज करना है, फोटो चेंज करना है और बस इसी तरीके से करते जाना है आपको, ठीक है। तो होप सो गाइज आप समझ गए होंगे कि इस तरीके से आपको वीडियो को कैसे एडिट करना है। अगर फिर भी आपको कोई भी दिक्कत या कोई भी परेशानी हो तो आप मेरे को कॉमेंट करके ज़रूर से बताना। अब इतना आप लोग सीख गए हो, अब आप लोगों को मैं बताता हूँ कि ग्लो इफेक्ट कैसे डालना है, ठीक है। तो ग्लो इफेक्ट डालने के लिए आप पूरा बैक आ जाना और आप लोगों को प्ले स्टोर ओपन करना है और वहाँ पर एक नाम सर्च करना है नोड वीडियो। तो ये वाला एप्लीकेशन मिल जाएगा, इसको मैं सिंपली से यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ नोड वीडियो को, ठीक है। तो ये वाला एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। ऊपर देखो कॉर्नर पर नाम भी आ रहा है ऐप का। तो अभी मैं प्लस वाले आइकन पे क्लिक करूंगा और प्लस वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं क्या करूंगा, एक्सपोर्ट पे क्लिक करूंगा। सॉरी एक्सपोर्ट पे नहीं, इसको मैं एक्सट्रैक्ट करता हूँ। हाँ, यहाँ पर जो रेड कलर का प्लस वाला आइकन दिख रहा है यहाँ पे क्लिक करूंगा, मीडिया पर जाऊंगा, वीडियो पर जाऊंगा और जो वीडियो अभी हमने एडिट किया था उस वीडियो को यहाँ पर सेलेक्ट करके यहाँ पर मैं क्या करूँगा, ऐड पर क्लिक कर दूंगा। तो देखो हमारा वीडियो यहाँ पर आ चुका है, देख लो वही वाला वीडियो है गाइज, मैंने बिल्कुल भी चेंज नहीं किया है, कोई भी ग्लो इफेक्ट नहीं है वीडियो में, ठीक है। तो अभी हमको ग्लो इफेक्ट ऐड करने के लिए क्या करना होगा, प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, एसेक्ट स्टोर पर जाना है और यहाँ पर ग्लो का एक ऑप्शन मिलेगा। ग्लो पे जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पर आपकी वीडियो में ऑटोमेटिकली ग्लो लग जाएगा, यहाँ पर देख सकते हो। जैसा आप लोगों ने प्रीव्यू पे देखा था सेम उसी तरीके से यहाँ पर जो है मैंने वीडियो को एडिट करके आप लोगों को दिखा दिया है। तो यहाँ से अगर आप कम ज़्यादा करना चाहते हो तो यहाँ से आप कम कर सकते हो, ऐसे करके नीचे तक की तरफ खींच के। तो मैं इसको कम ही रखता हूँ। अब यहाँ पर वीडियो देखो कितना बढ़िया तरीके से एडिट हो चुका है, ठीक है। थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ हल्का सा, कुछ इतना। तो इसी तरीके से गाइज आपको भी कुछ इस टाइप की वीडियो को एडिट करना है। होप सो गाइज आप समझ गए होगे। अगर दिक्कत हो तो मेरे को कमेंट करके बताना यार, आपकी मैं हेल्प ज़रूर से करूँगा, ठीक है।
तो जैसे ही आपकी यहाँ पर सारी चीज़ें कंप्लीट हो जाती है, अब इस वीडियो को ना बहुत सारे लोग इसके अंदर एक्सपोर्ट करने नहीं जानते, बोलते हैं मतलब बोले तो सेव करना नहीं आता बहुत लोगों को। तो सबसे नीचे देखो यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा सेव बटन, इस पर क्लिक करना, फिर से यहाँ पे क्लिक करना और बस आपकी जो वीडियो है वो आपकी गैलरी के अंदर सेव होना स्टार्ट हो जाएगी। तो इसी तरीके से बाकी सारी चीज़ें आपको करना है। होप सो आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना। बाकी हम मिलते हैं किसी ऐसी कमाल की इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गाइस जय हिंद, वंदे मातरम।